हेलो स्टूडेंट्स, मैं बीपी सिंह आज आपके लिए RECTIFICATION का नेक्स्ट लेक्चर लेके आया हूं। लेक्चर सिक्स में मैं आपको कौन-कौन से क्वेश्चन देने वाला हूं पहले वो देख लीजिए, और आज जो लेक्चर होगा ये लेक्चर फाइव होगा। लेक्चर सिक्स में हम लेक्चर सिक्स में हम आपको फर्स्ट क्वेश्चन है ये find the length of parabola from the vertex to an extremities of latus rectum. Top most question है, शायद आप पर नहीं निकलेगा और पेपर माने के लिए बेताब है। Question number two, so that the length of the arc upper half, ये समझना है, हर राइटर की बुक में मिलेंगे सारे क्वेश्चन ऑफ the कॉर्डियोड। मैंने इसकी लेंथ बताई है, लेकिन ये कह रहा है जो अपर हाफ है वो कब होगी इक्वल, जब बाइसेक्ट करे theta equal pi by three, तो ये प्रूफ करना है। Find the intrinsic equation of the curve, अब यहां इंट्रिंसिक इक्वेशन आ गई, ये कर्व दे रखी है। So that the intrinsic equation, ये कर्व दे रखी है, ये प्रूफ करना है। So that the intrinsic cycloid की इंट्रिंसिक इक्वेशन क्या होगी, ये प्रूफ करना है। इंट्रिंसिक इक्वेशन इस कॉर्डियोड की निकालनी है, और intrinsic equation r equal a e की पावर एम थीटा, ये प्रूफ करना है, जबकि beta equal tan inverse one upon m. तो ये सभी क्वेश्चन मैं आपके लिए लेक्चर सिक्स में लेके आ रहा हूं और हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट है। लेक्चर फोर में भी मैंने वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए हैं और वो लेक्चर थ्री में मैंने बताया है कि लेक्चर फोर में कौन कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं। क्लियर? आज मैं लेक्चर फाइव देने वाला हूं और लेक्चर सिक्स में मैं क्या क्या देने वाला हूं वो मैंने पहले ही बता दिया है। क्लियर? आप इसकी स्क्रीनशॉट कर लीजिए। आज मैं आपको बताऊंगा इंट्रिंसिक इक्वेशन आखिर होती क्या है, वो हम कैसे सॉल्व करते हैं। चलिए तो चलिए अब मैं आपको बता रहा हूं इंट्रिंसिक इक्वेशन क्या होती है। कोई भी रिलेशन एस व साई में हो तो ऐसी इक्वेशन इंट्रिंसिक इक्वेशन कहलाती है। अब वहां हम साई कैसे निकालेंगे, जब Cartesian form में हो तो साई कैसे निकालेंगे और Polar form में हो तो साई हम कैसे निकालेंगे, ये देखना है। फिर इंट्रिंसिक इक्वेशन हम कैसे बनाते हैं। यहां लेंथ नहीं पूछी जा रही, जो कि आप लिमिट लगाएं। यहां अगर इक्वेशन एक्स वाई में है तो लिमिट जीरो टू एक्स लगाइए, थीटा में है तो जीरो टू थीटा लगाइए, टी में है तो जीरो टू टी लगाइए। देखिए पहले एक लाइन की डेफिनेशन है, फिर एक क्वेश्चन देंगे, very very important. Intrinsic equation, a relation a relation between S and psi is called intrinsic equation. जैसे कोई एग्जांपल देख लीजिए, S equal four A sin psi, ये साइक्लोइड की इक्वेशन होती है, वैसे इंट्रिंसिक है। S equal C tan psi, ये कॉमन कैटेनरी की होती है, वैसे इंट्रिंसिक इक्वेशन है। आइए तो अब हम ये कैसे पता करें कि साई कैसे लेके आना है, वो देखिए। When जब y इक्वल एफ एक्स दे रखा हो तब ऐसी कंडीशन में आप dy upon D x करेंगे और dy upon D x ही tan साई होता है। व्हेन जब r equal to f theta दे रखा हो तब आप निकालेंगे r d theta upon d r जो tan फाई होता है। अब हमें यहां साई और फाई, अगर थीटा दे रखा होता तब हम कैसे करते हैं, तब हम एक छोटी सी फिगर बनाते हैं, यही आ जाएगी। ये बहिष्कोण यानी एक्सटर्नल एंगल, ये थीटा और इसके अंदर फाई एंगल है, ये साई थीटा फाई। तो ये जो एक्सटर्नल एंगल होता है ये equal to two internal angle के इक्वल होता है। बहिष्कोण सम्मुख अंतः कोणों के योग के बराबर होता है। ये यूज करना पड़ सकता है जब ये हो कंडीशन। क्लियर? आइए बस इतना ही बताना था। क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन देखिए, question number one, so that the intrinsic equation, so that the intrinsic equation of the semi cubical parabola, cubical parabola, parabola क्या है, three a y square equal to two x cube, और प्रूफ क्या करना है, is nine s equal to four a bracket में sec cube psi minus one. Top most question है। मैं आपको 95% क्वेश्चन दूंगा इंटीग्रल कैलकुलस में, सारी मतलब दो राइटर की बुक के क्वेश्चन मिलेंगे, लेकिन मैं राइटर नहीं बता सकता क्योंकि किसी बुक को प्रमोट नहीं करता। आप किसी भी राइटर की बुक लें, कंप्लीट क्वेश्चन मिलेंगे, बशर्ते कोई वीडियो मिस नहीं होनी चाहिए। अगर आप चैनल की मेंबरशिप लेते हैं तो ऑल वीडियो आपको खुल जाएंगी, बशर्ते 50% ही वीडियो आपको शो कर पाएंगी, क्योंकि मैं 50% वीडियो मेंबरशिप के लिए देता हूं। तो प्लीज आप चैनल की मेंबरशिप ले लें और फुल कोर्स बीएससी एमएससी वाला लेवल लें, उसी से सारी वीडियो खुलती हैं। कौन सा? फुल कोर्स बीएससी एमएससी वाला लेवल है, उसी से सारी वीडियो ओपन होती हैं। ठीक है, चैनल के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, ज्वाइन पर क्लिक करेंगे, वहां लेवल आ जाएंगे, तो फुल कोर्स बीएससी एमएससी वाला लेवल लें, जिससे सारी वीडियो ओपन हो जाएंगी। मात्र एक बुक की फीस है, वहां कोई ज्यादा फीस नहीं है, और उसमें आप इंटीग्रल कैलकुलस और डिफरेंशियल कैलकुलस दोनों बुक कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आइए तो अब इसे सॉल्व करते हैं। हमारे पास दे रखा है three a y square equal to two x cube, हमें केवल y की वैल्यू चाहिए, तो टू अपॉन थ्री ए ये हुआ अंडर रूट में, और x की पावर हो गई थ्री बाई टू। y का मान निकालेंगे तो यही आएगा। आपको dy upon D x निकालना है, ये तो कांस्टेंट है, two upon three a, इसका डिफरेंशियल थ्री अपॉन टू एक्स की पावर वन अपॉन टू, इसे हम टेन साई कहते हैं। चलिए इसका वर्ग कर लेते हैं ऐसे, d y upon d x का होल स्क्वायर, तो ये इसका वर्ग करेंगे तो अंडर रूट हट जाएगा और इसका वर्ग थ्री थ्री जा नाइन टू जा एटीन अपॉन टू टू जा फोर थ्री जा ट्वेल्व, और इसका वर्ग करेंगे तो एक्स, और d y upon d x की जगह पे क्या रखेंगे टेन साई, तो ये बन गया टेन स्क्वायर साई। जरूरत पड़ेगी मेरे बच्चों इसलिए लिख लिया है। आइए अब फॉर्मूला क्या होता है वो तो आपने RECTIFICATION में पढ़ ही लिया होगा। S इक्वल होता है किसमें है रिलेशन y और x में, लिमिट जीरो टू एक्स, मैंने बताया था formula one plus d y upon d x का होल स्क्वायर की पावर एक बटे दो डी एक्स, या एक बटे दो लिख दीजिए या आप अंडर रूट कर दीजिए। आगे बढ़िए इसे जीरो टू एक्स और यहां पर dy upon d x का होल स्क्वायर ये काट दीजिए, कितना हुआ six a three upon two a x की पावर एक बटे दो डी एक्स। ये मैंने सिक्स से काट के तब लिखा है यहां पर। अब एक बात बताइए, इसका इंटीग्रेशन मैं करूं x की पावर n मानकर तो क्या होगा? इसका इंटीग्रेशन होगा one plus three x upon two a की पावर थ्री बाई टू का टू अपॉन थ्री। ये तो आपने पढ़ा होगा x की पावर n के हिसाब से। जो x का कोफिशिएंट है वो अपॉन में जाता है, तो मैं इसे लिख सकता हूं थ्री अपॉन टू ए। अब यहां लिमिट लगाइए आप जीरो टू एक्स, किसके बराबर चल रहा है s के। आगे बढ़िए आप तो s इक्वल ये टू तो ऊपर पहुंच जाएगा फोर ए अपॉन थ्री थ्री जा नाइन, अगर यहां x रखोगे तो ये ज्यों की त्यों आएगा one plus three x upon four a की power three by two minus zero रखोगे ये पार्ट जीरो वन बचेगा, ये वन यहां लिख दीजिए। इस नाइन को इधर ले आइए तो यहां हो जाएगा nine s equal to four a. इसकी जगह पे आप क्या रखेंगे, यहां से टेन स्क्वायर साई, देखिए ये कट गया टू बार और ये कट थ्री बार और ये कट गया टू बार, तो three x upon two a की जगह पर टेन स्क्वायर साई कितना रखेंगे, यहां फोर नहीं है, यहां कितना है ये टू है, तो इसकी जगह पर टेन स्क्वायर साई, तो one plus tan square psi की power three by two minus one, तो nine s equal to four a, one plus tan square psi sec square psi, square से ये कट गया सेक क्यू साई हुआ माइनस के वन, यही आपका प्रूफ था, ये आ गया। तो क्लियर हो गया। एक और क्वेश्चन देखिए, चलिए क्वेश्चन नंबर टू लेते हैं। Find the intrinsic equation Intrinsic equation of the curve y equal a cos hyperbolic x upon a। ये भी कॉमन कैटेनरी की इक्वेशन है Cartesian form में, लेकिन हमें इंट्रिंसिक इक्वेशन में चेंज करना है। आइए कैसे करते हैं, सॉल्यूशन देखिए। Y इक्वल दे रखा है a cos hyperbolic x upon a, हमें चाहिए dy upon dx, तो a sin hyperbolic x upon a और x upon a का वन अपॉन a, यहां हाइपरबोलिक है इसीलिए माइनस नहीं आता, क्लियर। इससे ये कट गया, dy upon dx आया केवल sine hyperbolic x upon a, और dy upon dx की जगह पर क्या रख सकते हो, टेन साई। कहने का मतलब जहां पर sine hyperbolic x upon a हो वहां आप टेन साई रख सकते हैं। चलिए अब हमें इसकी जरूरत थी, ये कर लिया। अब हम जानते हैं s इक्वल क्या होता है, जीरो टू एक्स। आप ऐसे पावर चढ़ा सकते हैं या ऐसे लिख सकते हैं, dy upon D x का whole square into d x, इसका मतलब zero to x under root के अंदर one plus d y upon d x की जगह पर sine hyperbolic square x upon a और डी एक्स। ये प्लस में है क्योंकि हाइपरबोलिक है तब इसका मान कॉस स्क्वायर होता है हाइपरबोलिक में, ठीक है। ये इसलिए बातें बता रहा हूं कि हाइपरबोलिक फर्स्ट सेमेस्टर में है ही नहीं, तो कहां से सीखेंगे आप। यहां प्लस का साइन हाइपरबोलिक में तो ये हो गया cos hyperbolic square x upon c, तो s equal zero to x ये बन गया cos hyperbolic square x upon a बाहर dx, या जीरो टू एक्स ये हो गया cos hyperbolic x upon a dx। इसका इंटीग्रेशन हो गया sine hyperbolic x upon a into a आएगा क्योंकि ये अपॉन में आता ए तो ऊपर पहुंच जाता, और ये हो गया एस। इसकी जगह पर आप क्या लिख सकते हैं, टेन साई। कहने का मतलब s इक्वल ए टेन साई, ये इंट्रिंसिक इक्वेशन है। तो इन दोनों क्वेश्चनों में पूरा मजा आया हो तो प्लीज आप एक छोटा सा कमेंट कर दीजिए। देखिए जितना वीडियो और यूट्यूबर देते हैं उससे 200% ज्यादा देता हूं मैं, जितनी वो देते हैं उनसे डबल देता हूं। क्लियर? स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो चलिए अब ये भी बताते हैं आपको कि लेक्चर 7 में हम आपको कौन-कौन से क्वेश्चन देने वाले हैं।
क्वेश्चन नंबर वन, ये एक पैराबोला दे रखा है तो ds upon d psi define करना है। इंट्रिंसिक इक्वेशन के क्वेश्चन है सब। ये सर्किल दे रखा है तो ये प्रूफ करना है। ये कॉर्डियोड की इक्वेशन दे रखी है, इससे मुझे इंट्रिंसिक इक्वेशन निकालनी है। ये इंट्रिंसिक इक्वेशन निकालनी है एस्ट्रॉइड की, और ये भी मैंने find the intrinsic equation to a parabola यानी y square equal four a x in its simplest form में है। Deduce the length of arc intercept between vertex and an extremities, तो ये भी मुझे इंट्रिंसिक इक्वेशन में चेंज करना है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज अपने फ्रेंडों को जरूर शेयर करना, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन लेक्चर सेवन में लेके आऊंगा आपको, स्क्रीनशॉट ले लीजिए।